दाखिले की रेस दिल्ली यूनिवर्सिटी और बीएचयू के लिए सबसे ज्यादा आवेदन CUET-Uc में रिकॉर्ड 14.99 लाख आवेदन, पिछली बार से 50 प्रतिशत ज्यादा। नई दिल्लीः देशभर के उच्च शिक्षा संस्थानों में स्नातक स्तर के कोर्सेज में दाखिले के लिए होने वाले CUET-UG में इस बार रिकॉर्ड चौदह लाख निन्यानवे हजार सात सौ निन्यानवे आवेदन आए हैं। ये पिछले साल से 50 प्रतिशत ज्यादा है। पिछले साल 9.9 लाख कैंडिडेट्स ने आवेदन किया था। जिन यूनिवर्सिटी में दाखिले के लिए सबसे ज्यादा आवेदन आते हैं, वहां दाखिले की रेस मुश्किल होती है। पिछले साल की तरह इस बार भी दिल्ली यूनिवर्सिटी और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में दाखिले के लिए सबसे ज्यादा आवेदन आए हैं। कोर्स देखें तो केमिस्ट्री और फिजिक्स में छः माइनस छः लाख से ज्यादा आवेदन हैं। दिल्ली यूनिवर्सिटी में स्नातक स्तर पर तिहत्तर कोर्सेज में दाखिला होता है और 28.4 लाख से ज्यादा आवेदन हैं, यानी एक कोर्स के लिए करीब उनतालीस हजार आवेदन हैं। दिल्ली यूनिवर्सिटी में जाकिर हुसैन कॉलेज में प्रोफेसर गुरप्रीत सिंह ट्टेजा यूपी, दिल्ली, हार से ज्यादा आवेदन। दिल्ली यूनिवर्सिटी के बाद बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, बीएचयू, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, जामिया मिल्लिया में सबसे ज्यादा आवेदन आए हैं। सीयूईटी में एक कैंडिडेट अधिकतम 10 विषयों की परीक्षा में शामिल हो सकता है। यूपी, दिल्ली और बिहार से सबसे ज्यादा आवेदन मिले हैं। सीयूईटी में शामिल होने वाली यूनिवर्सिटी की संख्या 90 से बढ़कर 242 हो गई है। ग्रेजुएशन कोर्सेज में दाखिले के लिए सीयूईटी स्कोर के आधार पर बीए, बीकॉम, बीएससी के ही कोर्सेज में दाखिले नहीं होंगे, बल्कि डबल डिग्री कोर्स में भी इसी स्कोर पर एडमिशन देने का विकल्प रहेगा। ज्यादा आवेदनों के बारे में कहते हैं कि इस बार छात्रों में पिछले साल के मुकाबले ज्यादा जागरूकता है, क्योंकि पिछले साल सीयूडीटी पहली बार हुआ था और कई छात्र विभिन्न कारणों से परीक्षा नहीं दे पाए थे। इस बार उन छात्रों ने भी आवेदन किया है। अब यह अंदाजा लगाना मुश्किल है कि साइंस कोर्सेज में एडमिशन की रेस कैसी होगी। साइंस के छात्रों ने नीट, जेड मेन और सीयूईटी तीनों में आवेदन किया है।